Welcome to my channel clear Khortha में। और आज हम डॉक्टर बी एन ओहदार के बारे बात करेंगे। खोरठा में सभी एग्जाम में डॉक्टर बी एन ओहदार के बारे पूछा जाता है, तो वही आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर अगर मेरे चैनल में पहले है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो आइए अब हम देखते हैं। पूरा नाम डॉक्टर भोगनाथ ओहदार, जन्म दो सितंबर उन्नीस सौ बावन, जन्म स्थान ग्राम चेटर, पोस्ट गोसा, जिला रामगढ़, झारखंड। मायक नाम रूपा देवी, बापे का नाम माधव ओहदार, ओहदार थे महतो। शिक्षा बीएससी, एमए खोरठा और हिंदी में, यानी बीएससी खोरठा से और एमए हिंदी से। डीएचएमएस पीएचडी खोरठा की क्रिया रूपे विश्लेषणात्मक अध्ययन। रांची विश्वविद्यालय रांची के जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा विभाग पहिल बैच उन्नीस सौ बिरासी चौरासी खोरठा एमए के विद्यार्थी प्रथम श्रेणी में द्वितीय स्थान से पास होने। उन्नीस सौ बिरासी चौरासी में फर्स्ट बैच था रांची के जनजातीय क्षेत्रीय भाषा विभाग पहल बैच, उसमें से प्रथम श्रेणी में द्वितीय स्थान से पास हुए थे। ओहदार जी के खोरठा एगो दमगर साहित्यकार, प्रोफेसर और खोजी विद्वान रूपे जानल जानल जा हथ, यानी विद्वान के रूप से जाने जाते हैं डॉक्टर बी एन ओहदार। डॉक्टर बी एन ओहदार खोरठा भाषा के वैज्ञानिक रूप के खोजे और खड़ा करे में ई लगातार जिंजिट लागल हथ, यानी खोरठा भाषा के प्रति डॉक्टर बी एन ओहदार का बहुत बड़ा योगदान है। इनकर कलम साहित्यक कई कई जो विद्या साहित्य सृजन करले लागल है। ई गद्य और पद्य दुइयो रूपे सुपट रचना करो हथ, यानी ये डॉक्टर बी एन ओहदार दोनों रूप में रचना करते हैं, कहानी में भी और कविता में भी। एकरा छाड़ा के एकरा छाड़ा एकर छाड़ा ई एगो बेस होम्योपैथी डॉक्टर लागत और ये एक होम्योपैथी डॉक्टर भी हैं। कृति खोरठा निबंध, वैचारिक निबंध संग्रह, जनजातीय भाषा अकादमी, बिहार सरकार उन्नीस सौ नब्बे में। खोरठा भाषा साहित्य उद्भव एवं विकास शोधपरक किताब तीन संस्करण दो हज़ार सात में, दो हज़ार ग्यारह में, दो हज़ार सत्रह में। खोरठा भाषा साहित्य संस्कृति अकादमी रामगढ़। एकर छाड़ा दुष्यंत कुमार और बहादुर शाह जफर के गजल के खोरठा अनुवाद अनुदितांजलि नाम से छपल है, यानी जो इनके डॉक्टर बी एन ओहदार के थे, खोरठा अनुवाद अनुदितांजलि नाम से छपल है गजल।
अब देखेंगे कि डॉक्टर बी.एन. ओहदार हामे खड़ा हों लिखे हैं। अब उसमें क्या लिखे हैं वो हम देखेंगे। हाँ हामे खड़ा हों, यानी डॉक्टर बी.एन. ओहदार का कहना है या फिर हाँ उन्हीं का कहना कि हम खड़ा हैं, हम ही नाय कतेक खड़ा है, यानी हम नहीं और भी खड़ा है, तहूँ खड़ा होए पारा, यानी बोल रहे हैं कि तुम भी खड़ा हो सकते हो। एके घर से मर्दों खड़ा है और जनियों खड़ा है, यानी एके घर से मर्द यानी मर्द भी और औरत भी खड़ा है। तोहरा खड़ा होए के रोकते के, यानी तोहरा मतलब तुम्हारा खड़ा, तुमको खड़ा होने से कौन रोकेगा। डॉक्टर बी.एन. ओहदार का कहना है। हमें पछली बछ पछली बार खड़ा होलो ई बार खड़ा हों, यानी हमें यानी हम पिछले बार भी खड़ा थे और अभी भी खड़ा है। ई बैरो खड़ा हों, पिछला बैर सौ खड़ा रहे ही, पिछले बार से सौ बार खड़ा रहे थे, मतलब पिछले से डेढ़ सौ खड़ा हथ नाय हता सब तय की रंग पता लगाए लागते जे जनतंत्र की चीज है। ऐरा गैरा ऐबी बैबी मंगरा बुधवा सभे खड़ा हथ, यानी ऐरा गैरा नथु खैरा सभी खड़ा है। कोयो खड़ा होवे पारे, ककरो बापे की के टेका हथ तोहरा, यानी कोई भी खड़ा हो सकता है, कौन रोक रहा है तुमको। यदि चोर हा, गिरगाहट हा, पाकिटमार हा, सेंधमार हा, डकैत हा, यानी डॉक्टर बी.एन. ओहदार का कहना है कि यदि अगर चोर हो, गिरगाहट हो, क्या गिरगाहट हो, पाकिटमार हो, सेंधमार हो, डकैत हो, कोनो बात नहीं चलते, यानी कि चोर हो या कुछ भी हो, डकैत हो, कुछ नहीं होगा, खड़ा होना है, कुछ नहीं होगा, यानी चलते यानी चलेगा। खड़ा होवे में तोहर ई गुना गुला बाधा ना है, यानी खड़ा होने में ये गुनाह अगर चोर हो तो ये नहीं है कि चोर है तुम खड़ा नहीं हो सकता है। तोहरा जदि जुआड़ी हा, परजुआ हा, परजरुआ हा, खेजा हा, गेजा हा, असमाजी हा, पाजी हा, तैयो चलतो, यानी कुछ भी हो चलेगा, खड़ा होना है बस। खड़े हुए पारे जदि सोदी तोहें दंगाही हा, फसादी हा, दागी हा, बागी हा, बकवादी हा, खपतन हा, यानी हा गुंडा हाईजैकर बुझा चलबे नाय करतन। कूदतन यानी कुछ भी हो चलेगा, कूदेगा। यदि तोहें चार चक्का मोहन जेहलेक हवा खाए घुरल हा, यानी जेल भी खट के आए हैं तो भी खड़ा हो सकते हैं, तो तब तो सुभान अल्लाह, यानी और हो सकता अच्छा। मुसलमान भाषा है। ये तो गौरव के बात है कि गांधी, सुभाष, जवाहर, भगत सिंह सभिन जेहलक चक्की पिसल हत। यानी गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, पंडित पंडित भगत सिंह सभी जेल मतलब जेल में रह चुके हैं। वही बात कर रहे हैं डॉक्टर बी एन ओहदार जी। तो तोहर लजाए शर्माए के की बात है, यानी बोल रहा है कि वो सब इतने बड़े बड़े जो महान पुरुष थे वो सब जेल खट के आए हैं तो तुमको क्या दिक्कत है। बुझला वह गांधी नेहरू पर क्या लोका हाथ तो हैं। यानी डॉक्टर बी एन ओहदार जी का कहना है कि मान लीजिए अपने आप में कि हम ही हैं गांधी जी, नेहरू जी, और तो भी खड़ा होने के लिए ज़बरदस्ती होना है तो होना है। यदि तोहर तीन एतेक गुना हो तब खड़ा होवे में बोनस नंबर मिलता, यानी गुना गुण तीन खड़ा है तो बोनस नंबर मिलता, यानी और जल्दी। तो है खड़ा ना हो बिचकुन करल जइबे आय और तोहरा पता सब हवे करतन कि खड़ा होवे आर खड़ा करल के मध्य कितना भारी फर्क पड़े है। जितना कि मंत्री और संतरी में, यानी मंत्री, एमएलए वगैरह, नेता वगैरह। खैर छोड़ा ये बात के, यानी ये बात को छोड़ने के लिए बोल रहे हैं। हाँ, तो हमें आगू कहल हलो कि सभे कोई खड़ा होवे पारा, मकिन ई शत प्रतिशत सही ना है। यानी उनका कहना है कि ये शत प्रतिशत सही नहीं है ना, पूरा सही नहीं है कोई भी खड़ा हो सकते हैं। तो है खड़ा होवे लाए अजोग हवे पारा, अगर अगर हो सकते हैं तो आप भी खड़ा हो सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं। यदि तुम्हें मेंटली रिटायर्ड है, मेंटली रिटायर्ड है बा खोपड़ी कोनो पेंच ढील ना ढाल हो, यानी जोड़ी मेंटली रिटायर्ड यानी पागल ढील ढाल हो, मने यदि तुम्हें सोड़ मोड़ सीधा साधा लोग हा, सत्यवादी हा, ककरो ठगे नाय पारा हा, केकरो कांसी टाँड़े पैरावे नाय पारा है, तो दोसर तेसर के दुखी भई जा तो तो बुझा तोहें खड़ा होवे के लागिन जोग ना है। यानी डॉक्टर बी एन ओहदार का कहना है कि अगर अच्छे आप काम कर रहे हैं तो खड़ा नहीं हो सकते, फिट कैंडिडेट ना है, यानी उस तरह से नहीं कहा कि आजकल दुनिया उसी तरह चल रहा है ना, घुसखोरी का, अगर घुसखोरी नहीं है तो नहीं चलेगा, डॉक्टर बी एन ओहदार जी का कहना है। अरे हाँ, आर यदि तोहें पागल है मने के अपन घर परिवारेक धंधा।
फिकिर छोड़ के दोसर तेसर के धंधा फिकिरे बिटल भूला है। बिटल यानी बिल्टल भूला यानी इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डेविएट, भटकना दूसरों के चलते। आपन भाई भतीजाक पैरवी सोर्स नाय लगाए के दोसर तेसर के पैरवी लागिन मर रहल है। यानी अपना बोल रहा है कि अपने घर या अपने फैमिली मेंबर के लिए पैरवी यानी सोर्स नहीं लगा रहे हैं और दूसरे के लिए लगा रहे हैं। अपने तो हेंडरे ठेंडगे यानी कपड़ा नहीं बदन में रहा मकिन दोसर के तन ढाँपे के लागिन फिफियाल चला है। यानी अपना तो कपड़ा पहनने का या कुछ भी खाने पीने का नहीं और दूसरा तुम ध्यान रखते हो। अपन घरेक चिंता फिकिर छाड़ के देशेक फिकिरे सीख रहा तो बुझा खड़ा होएक ले तोहें निश्चय अजोग रहा। यानी खड़ा होने के लिए निश्चय तोहरा रहा, टेंशन ना। अब इसका क्लास आगे हम करेंगे, बहुत लंबा है चैप्टर। अगर इसी तरह का वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। अगर मेरा पढ़ाई समझ में नहीं आता होगा तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching Clear Khortha.